नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर और बड़ी खबर Congress से रिलेटेड। जी हां, अब ऐसा लग रहा है कि Congress के हाथ से मध्य प्रदेश तो गया ही गया और अब इनकी आपसी कला की वजह से महाराष्ट्र और Rajasthan भी इनके हाथ से जाएगा। जी हां, बात कर रहे हैं हम Rajasthan की कि Rajasthan में अभी 19 तारीख को राज्यसभा के चुनाव हैं, तो उसी को लेकर जो Rajasthan में Congress की आपसी सलाह सामने आ रही है। एक तरफ वो Rajasthan के सीएम Ashok Gehlot ये कह रहे हैं कि हमारे विधायकों को खरीदने की कोशिश कर रही है BJP, तो दूसरी तरफ डिप्टी सीएम Sachin Pilot कह रहे हैं कि ये बिल्कुल झूठ है, ये खबरें झूठ हैं, अगर करना है तो खुले में आके खेल कीजिए। तो यहां पर आप देख सकते हैं कि एक ही पार्टी में रहने वाले नेता यानी कि Sachin Pilot और Ashok Gehlot एक दूसरे के साथ मिलजुल कर बयान नहीं दे रहे हैं, दोनों के ही जो विचार और जो बयान है वो अलग अलग हैं। और यहां पर BJP की तरफ से ये कहा गया है कि अगर जो भी पार्टी से त्रस्त है वो अपने हमारी पार्टी में आ सकता है। मतलब यहाँ BJP खुली चुनौती दे रही है कि जो त्रस्त है वो सामने से आए, हम पीठ पीछे किसी को भी फिरौती नहीं दे रहे हैं। तो दूसरी तरफ Ashok Gehlot ये कह रहे हैं कि BJP मध्य प्रदेश जैसा खेल करने की कोशिश कर रही है। तो जी हाँ, इसी पर और भी ज्यादा चर्चा करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं राजनीतिक विशेषज्ञ पवन त्यागी। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका। तो सर, आप इस बात पे क्या कहना चाहोगे, जिस तरीके से अभी Rajasthan में 19 तारीख को राज्यसभा के चुनाव हैं और आप देख सकते हैं कि वहां पे गहलोत और Sachin Pilot के बीच में मतभेद जो सामने आ रहे हैं, इसको लेकर क्या असर पड़ेगा जो आने वाले चुनाव है इन पर?
देखिए, ये जो आने वाला चुनाव है, इसके पहले ही जो गहमा गहमी शुरू हुई है, इसका मतलब ये है कि जब अभी तक तो देखा जा रहा था कि राज्यसभा में Congress के गणित के हिसाब से दो मेंबर उनके जीत के आना तय लग रहा था, लेकिन अब जिस तरह से आपसी कलह सामने आई है, इसमें नहीं लगता कि उनके ये दो मेंबर जीत पाएंगे। और उससे पहले Rajasthan की सरकार मध्य प्रदेश की जैसे गिरी थी, वहां भी आपसी कलह से गिरी थी, BJP से उसका कोई लेना देना नहीं था। वहां ज्योतिरादित्य सिंधिया अपने को अपमानित महसूस कर रहे थे, उनको उचित जगह, उचित उनको सम्मान नहीं मिला था और वहां का यूथ जो उनके पीछे था, जिन्होंने वोट दी थी और Congress के वोटर बने थे, वो लोग अपने को ठगा महसूस कर रहे थे। ठीक इसी तरह Rajasthan में भी जो, जो Congress है उसका कोई उतना आधार नहीं था, लेकिन Sachin Pilot के आगे आने से यूथ जो है थोड़ा उनके पीछे जुड़ा था, जिसके कारण Congress को 200 एमएलए में से 107 सीट Congress को मिली थी। तो ये जो बहुमत इनको मिला था जिसके कारण सरकार बना पाए, उसके पीछे कहीं ना कहीं Sachin Pilot की मेहनत थी। उन्होंने बहुत चुनाव के समय मेहनत करी थी, लेकिन जब सरकार बनाने की बात आई, पूरी मांग उठी थी कांग्रेसियों से भी और जनता की तरफ से कि Sachin Pilot युवा चेहरा है और इन्होंने चुनाव में बहुत मेहनत की है। वहीं दूसरी तरफ जो गहलोत हैं उनका उतना छवि अच्छी नहीं है नए लोगों में, और इसलिए मुख्यमंत्री के लिए एक नया चेहरे की जो मांग उठ रही थी वो Sachin Pilot के नाम के लिए उठ रही थी। लेकिन बाद में हमने देखा किस तरह से कलह हुई, गुस्सा नाराजगी हुई और संतुष्ट करने के लिए Sachin Pilot को उप मुख्यमंत्री बना दिया गया। उस पर वो सहमत भी हो गए, लेकिन आ, ये जो गहलोत हैं इनकी इनकी तरफ से यदा कदा ऐसे बयान आते रहे जिससे Sachin Pilot का अपमान होता रहा। और Ashok Gehlot का अभी लेटेस्ट जो बयान आया है, जो इन्होंने खरीद फरोख्त की बात की, तो जब इन्होंने कहा Ashok Gehlot ने कि BJP के लोग हमारे एमएलए को खरीदना चाहते हैं और 25 से 30 करोड़ की उधर से ऑफर आ रही है, इस पर जब Sachin Pilot ने कहा कि मेरे पास तो ऐसी कोई जानकारी नहीं है, तो ऐसे में उनको शांत हो जाना चाहिए था। लेकिन Ashok Gehlot ने कहा कि मैं सीएम हूं इस प्रदेश का और आपसे ज्यादा जानकारियां मेरे पास होती हैं। ऐसा कहकर एक तरह से Sachin Pilot का अपमान किया गया, जिसके बाद ये आक्रोश फूटा है। और जो गुट, जो लोग Sachin Pilot को मुख्यमंत्री बना देना चाहते थे उसी समय में, वो लोग अब फिर आगे आए हैं, जिनकी संख्या लगभग 36 बताई जा रही है। तो मैं आपको बता दूं, जो आंकड़ों का खेल है वो इस समय किस तरह से दिख रहा है कि वो Congress के खेमे से छिटक कर और भाजपा की सरकार बनती दिख रही है, जिसमें अंदर खाने से जो खबरें आ रही हैं वो Sachin Pilot को अगला प्रदेश का मुख्यमंत्री Rajasthan का बनाने के लिए सहमत हो गए हैं। और वहीं जो केंद्र, जो वहां एक नाराजगी का फैक्टर हो सकता था, वो विजय राजे सिंधिया थी, जो पूर्व मुख्यमंत्री रही हैं Rajasthan की। ऐसी खबरें आ रही हैं भाजपा खेमे से कि उनको केंद्र की राजनीति में लाया जा रहा है, वहां प्रदेश से निकालकर उनको केंद्र में ले आएंगे और राजेश Sachin Pilot को Rajasthan का अगला मुख्यमंत्री जो भाजपा के नेतृत्व में सरकार बनेगी उसका बनाया जा सकता है। और आपको बताऊं कि वहां कुल 200 एमएलए हैं। 200 एमएलए में सरकार बनाने के लिए 101 विधायक चाहिए। इस समय Congress के पास 107 विधायक हैं। वहीं वहां जो मेन, एक तरह से कहिए कि मेन जादुई आंकड़े को इधर या उधर करने की शक्ति रखते हैं, वो हैं 36 निर्दलीय विधायक। और ये निर्दलीय विधायक कहीं भी जा सकते हैं, अभी Congress के साथ हैं, लेकिन इन्हीं 36 निर्दलीय विधायक के ऊपर जो दल बदल कानून भी लागू नहीं होता है, ये सभी विधायक भाजपा को अगर सपोर्ट कर देंगे तो मैं बताऊं भाजपा के इस समय तेरह निर्दलीय हैं, तेरह निर्दलीय अगर मिल जाते हैं तो बहत्तर BJP के हैं, तेरह निर्दलीय अगर मिल गए तो ये संख्या पिचासी हो जाती है। लेकिन जैसा मैंने बताया आपको कि चाहिए 101, तो पिचासी में भी सरकार नहीं बनती है। लेकिन ये जो 36 जिनको मैं गलती से निर्दलीय बता गया था, ये बीजे Congress के वो विधायक हैं जो Sachin Pilot खेमे के बताए जाते हैं। और ये इस समय एमपी की तर्ज पे ही इस्तीफा देने को तैयार हैं, ऐसी अंदर से खबरें आ रही हैं। तो जैसे मध्य प्रदेश में हुआ कि Congress के विधायकों ने वहां इस्तीफा दे दिया, जिससे Congress की सरकार जो थी उसमें जब बहुमत सिद्ध करना है BJP को तो वो आंकड़ा कम हो गया। ठीक इसी तरह जब अब फ्लोर टेस्ट कभी होगा उसके पहले ये 36 Congress के विधायक इस्तीफा यदि दे देते हैं, उसके अलावा तेरह निर्दलीय विधायक भाजपा को मिल जाते हैं, और इसी में आप जैसे कि वहां सीपीएम के दो हैं विधायक, इसी तरह लोकतांत्रिक पार्टी है, राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी, उनके तीन विधायक हैं, भारतीय ट्राइबल पार्टी है, उनके दो विधायक हैं। तो ऐसा समझा जा रहा है कि ये जो भारतीय ट्राइबल पार्टी के दो, राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी के तीन, माने पांच और मिल जाएंगे तो बहत्तर भाजपा के हो गए, तेरह निर्दलीय हो गए और पांच इसमें ट्राइबल पार्टी और लोकतांत्रिक के हो गए, ये टोटल संख्या नब्बे हो जाती है। ये नब्बे संख्या जब हो जाएगी और उधर Congress के इस समय 107 विधायक हैं, जिसमें से 36 विधायक Sachin Pilot गुट के हैं जो कि Congress को छोड़ देंगे, तब बहुमत के लिए जो आंकड़ा चाहिए वो बहुमत के लिए तिरासी चाहिए। ये संख्या नब्बे हो रही है BJP की तरफ, चाहिए 83, तो आसानी से भाजपा के नेतृत्व में अगला मुख्यमंत्री Sachin Pilot बनने जा रहे हैं, ऐसी उम्मीद की जा रही है।
सर, इस बीच BJP की तरफ से भी ये दावा किया गया है कि जो भी अपनी पार्टी की तरफ से त्रस्त है वो भाजपा पार्टी ज्वाइन कर सकता है। यहाँ पर एक तरफ Ashok Gehlot ये कह रहे हैं कि BJP की तरफ से एमपी जैसा खेल करने की कोशिश की जा रही है, तो ऐसा नहीं लग रहा कि जिस तरीके का Congress को यहाँ पर भी डर बना हुआ है कि इनके जो इनके विधायक हैं वो पार्टी को छोड़कर भाजपा में शामिल हो रहे हैं और इसीलिए वो बार बार किसी ना किसी होटल में शिफ्ट किया जा रहा है इनके विधायकों को?
देखिए, चाहे वो मध्य प्रदेश हो चाहे वो Rajasthan हो, अगर Congress के विधायक अपने आप में पक्के हों और पार्टी के प्रति समर्पित हों तो वो पार्टी ना छोड़ें। उसमें भाजपा 100 करोड़ दे या 500 करोड़ दे, वो कह रहे हैं 30 करोड़ दे, अरे भाई भाजपा के भी तो विधायक हैं, तुम उनको दे के देखो ऑफर कि हम 100 करोड़ दे रहे हैं। Congress भी तो पुरानी पार्टी है, sonia gandhi के पास बहुत पैसे हैं, अरबों रुपया इकट्ठा है, आपको किसने रोका? आप उल्टा भाजपा के खरीद के दिखाओ। लेकिन भाजपा का विधायक तो ना तो एमपी में टूटा, ना Rajasthan में कोई चांस है, और ना उनको किसी ने होटल में बंद किया है। आप तो अपने विधायकों को होटल में बंद कर रहे हो, इसका मतलब Congress को अपने विधायकों के चरित्र पर और उनके बिकने वाली बात पर भरोसा ही नहीं है। अरे अपने विधायकों पर भरोसा रखो, वो कांग्रेसी हैं, Congress के प्लेटफॉर्म पे जीत के आए हैं, आपको अपने विधायकों पे तो भरोसा नहीं है और आप आरोप लगाते हो BJP पे। ये तो ऐसी बात हो गई कि आपके अपने घर में तो एकता नहीं है, पड़ोसी पे आप आरोप लगाओ कि उसकी वजह से हमारा बच्चा बिगड़ गया। भाई आपको कोई कांटेक्ट कर रहा है तो आपके Congress के विधायक हैं, आप उन कांग्रेसी विधायकों को जोड़ के रखो, सोनिया मैडम के पास ले आओ और उनसे बात करा दो।
आप भी पैसे का ऑफर कर दो, किसने रोका? वो आपके विधायक हैं। ये बेमतलब की बात करते हैं। एमपी में भी अंदर का आक्रोश Congress के लोगों में फूटा था, क्योंकि वहां उनको लग रहा था कि उनकी वहां कोई सुनने वाला है नहीं, और ज्योतिरादित्य सिंधिया जो उनका जमीनी जुड़ा हुआ नेता था, जमीन से जुड़ा हुआ, उनकी वहां बेइज्जती हो रही थी। इसी तरह से Sachin Pilot भी अपने को घुटन महसूस कर रहे हैं। जब से यहां Ashok Gehlot सरकार में मुख्यमंत्री बन के बैठे हैं, ऐसी कोई बात नहीं होती, वो कोई भी बात सुनने को तैयार नहीं होते हैं। सरकार में आपस में तालमेल नहीं है, कांग्रेसियों में आपस में फूट है, delhi में कोई सुनने वाला है नहीं। यहां तो चाटुकार और चापलूसों की आ, अंदर एंट्री है जो सोनिया मैडम और Rahul Gandhi से बात कर सकते हैं। बाकी लोग तो कहते हैं कि उनका बात करने का टाइम भी उन्हें Rahul Gandhi और मैडम सोनिया से नहीं मिलता है। अपनी कमियों की वजह से ये सरकार जाएगी। भाजपा तो केवल प्रतीक्षा में है। अगर मान लीजिए 36 विधायक Congress के नहीं टूटे, जो मैंने अभी आंकड़े बताए, तो भाजपा सरकार बना ही नहीं सकती। आप अपनी टूट बचाइए, आप अपने विधायकों को संभालने के लिए कब तक जेल में बंद रखोगे, होटल में?
सर, यहाँ पर आपने ये कहा कि जिस तरीके से Congress की तरफ से अपने विधायकों को बचाने की कोशिश की जा रही है, अगर हम बात करें महाराष्ट्र में तो महाराष्ट्र में भी सरकार खतरे में नजर आ रही है, उद्धव ठाकरे की, शिवसेना, एनसीपी और Congress की, क्योंकि पहले Rahul Gandhi भी बोल चुके हैं कि हमारी सरकार में, आपने सुना ही होगा, अभी आपको कुछ दिन पहले का बयान याद होगा कि किस तरीके से Rahul Gandhi ने कहा था कि समर्थन देना और सरकार का साथ देने में फर्क होता है। तो यहाँ पर बाला साहब थोराट ने भी कह दिया है कि सरकार में हमारी बात को अच्छी तरीके से माना जाना चाहिए और जिस पर उद्धव ठाकरे को विचार करना चाहिए। तो क्या लगता है कि कितने दिन और टेक पाएगी अपने पैर ये सरकार महाराष्ट्र में, जिस तरीके की ताना तानातानी चल रही है सरकार के अंदर?
महाराष्ट्र के अंदर भी शिवसेना में भी, वहां तो शिवसेना में भी और Congress में भी और एनसीपी में भी, तीनों पार्टियों में ये गठबंधन बना तो लिया, लेकिन ये बेमेल गठबंधन जिस दिन से बना है, महाराष्ट्र में भी बेचैनी है, क्योंकि वहां ये बाला साहब थोराट जो वहां के प्रदेश अध्यक्ष हैं, उनका बयान आया है जब Rahul Gandhi ने ये बोला था कि हम सरकार में हैं तो, लेकिन जो महत्वपूर्ण मुद्दे पर निर्णय लेने की क्षमता है उसमें हम शामिल नहीं हैं, यानी कोविड 19 के ऊपर Rahul Gandhi ये बोले थे। इसी बात को बाला साहब थोराट ने भी दोहराया है कि साहब हम महत्वपूर्ण पदों पर नहीं है, महत्वपूर्ण फैसलों में भी हम नहीं है। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे अपने आप से कुछ निर्णय ले लेते हैं। अभी उनकी असल में सवाल पूछा जा रहा है कोविड 19 की लेकर बात को कि भाई वहां जो त्राही त्राही जनता मान रही है, हॉस्पिटलों का बुरा हाल है, लाशों के ढेर लगे हुए हैं। आप देखिए कि खबरें ऐसी आ रही हैं कि हर आधा घंटे में एक मृत्यु हो रही है। ऐसे में जनता त्रस्त है और प्रवासी मजदूरों का बुरा हाल हमने वहां देखा ही, किस तरह से कुव्यवस्था के चलते महाराष्ट्र के ज़्यादातर प्रवासी मजदूर महाराष्ट्र को छोड़ने को मजबूर हुए और आज महाराष्ट्र में वो दोबारा से चक्का चालू होने का इंडस्ट्री का वहाँ तैयार नहीं है, क्योंकि मजदूर ही नहीं है। तो एक तरफ वहाँ बंटाधार हो चुका है, दूसरी तरफ जनता कोविड 19 से त्रस्त है। ऐसे में Congress अपना पल्ला झाड़ रही है इन कुव्यवस्थाओं से। तो Rahul Gandhi कह देते हैं कि हम जिम्मेदारी में नहीं है, बाला साहब थोराट कह देते हैं हम जिम्मेदारी में नहीं है। तो जिम्मेदार कौन है? आप सरकार को सपोर्ट कर रहे हो, अपने आप ही गिराओगे तो गिरेगी। तो यहां भी Congress और एनसीपी, अभी उन्होंने उद्धव ठाकरे से मिलने के लिए टाइम मांगा है, बाला साहब ठाकरे ने और बी पीडब्ल्यूडी मंत्री अशोक चौहान ने, इन्होंने मिलने का टाइम सीएम से मांगा है। मुद्दा क्या होगा बताने को तो ये यही कह रहे हैं कि जी कोविड 19 पे हमें बातचीत करनी है, लेकिन महत्वपूर्ण मुद्दा यह भी रखा गया है कि हमारी एक भूमिका होनी चाहिए सरकार में, जो अभी नहीं है। इसका मतलब सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। और आपने देखा देवेंद्र फडणवीस पिछले दिनों राज्यपाल से मिले थे और अशोक चौहान भी मिले थे और नारायण राणे भी मिले थे राज्यपाल से। तो मतलब वहां भी अंदर अंदर एक खिचड़ी पक रही है। वहां भी ये तीनों दल Congress, एनसीपी और शिवसेना, इनके ही लोग आपस में इनके अंदर अंतरकलह है। बड़ी संख्या में शिवसैनिक BJP के संपर्क में हैं और Congress के लोग भी Congress छोड़कर BJP खेमे में आने को तैयार हैं, जिसके कारण देवेंद्र फडणवीस वहां दोबारा से मुख्यमंत्री बनने को जा रहे हैं, ऐसी खबरें अंदर से आ रही हैं।